हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे दो स्टॉक्स के बारे में, HDFC Bank और Piramal Enterprises. और अगर आपको demat account ओपन करना है तो free demat account आप ओपन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सबसे पहले बात करेंगे HDFC Bank की। फिलहाल ट्रेड कर रहा है 1493 के पास, काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस रेंज में। सो, यहाँ से मुझे लग रहा है कि एक अपसाइड ज़रूर देखने को मिलेगा इस काउंटर में। HDFC Bank, कल मैंने पिडिलाइट के बारे में बताया था, HDFC Bank वो दूसरा शेयर है जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये ट्रेंड आप देखिए काफ़ी बढ़िया कंटिन्यूस अपसाइड। यहाँ पे कोरोना वायरस की वजह से जो डाउन साइड आया भी था, उसके बाद जो प्रीवियस हाई था उसके भी ऊपर जाके अभी ट्रेड कर रहा है। सो लॉन्ग टर्म अगर आपका व्यू है, HDFC Bank छोटी क्वांटिटी में एसआईपी मोड में ऐड करते रहिए। अगर आपने ऊपर वाले लेवल्स, जो कि इन लेवल्स की अगर मैं बात करूँ 1600, 1640 के पास भी अगर आपने ख़रीदा है तो टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पे आप थोड़ा और बाई करके एवरेज कर लीजिए नीचे की तरफ। करेक्शन अगर आया, ज़्यादा से ज़्यादा करेक्शन, तो मुझे लग रहा है 1370 के पास आ सकता है, लेकिन काफ़ी मुश्किल है। उसके पहले भी एक सपोर्ट यहाँ पे बनता हुआ नज़र आ रहा है 1440 के पास। बट फिलहाल के लिए कोई डरने वाली बात नहीं है। अगर आप बाई कर रहे हैं तो करते रहिए, लेकिन छोटी क्वांटिटी में ऐड कीजिए, एक साथ ज़्यादा क्वांटिटी बाई मत कीजिए। जिस दिन प्राइस गिरता है उस दिन ऐड कीजिए ताकि आपका एवरेज नीचे की तरफ आते रहे। जिस दिन मार्केट ऊपर चढ़ रहा है उस दिन बाई मत कीजिए, जिस दिन नीचे गिर रहा है उस दिन बाई कीजिए। अगला जो स्टॉक है वो है Piramal Enterprises. Piramal Enterprise में स्ट्रेंथ थोड़ी कम नज़र आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटिन्यूस एक डाउनसाइड ट्रेंड बना हुआ है। रिवर्सल अभी क्लियर रिवर्सल देखने को नहीं मिल रहा है। 1749 के पास एक सपोर्ट बनाया ज़रूर है, फिलहाल 1786 पे ट्रेड कर रहा है। ये काउंटर अगर आपको 1700 के पास मिलता है तो वहाँ पे आप छोटी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। करंट प्राइस पे आप थोड़ा बहुत ऐड कर लीजिए ताकि अगर यहाँ से रिवर्सल आ गया तो फिर आपके पास नीचे में स्टॉक रहेगा, और अगर यहाँ से नीचे भी जाता है तो आपके पास पैसे रहेंगे उसे एवरेज करने के लिए। सो 1700 का एक रेंज है जहाँ पे आप नज़र रखिए। अगर 1700 के पास मिलता है तो काफ़ी बढ़िया रेंज होगा पीरामल एंटरप्राइज में एंटर करने के लिए। वन आवर चार्ट की अगर मैं बात करूँ, अभी फ़िलहाल नेगेटिव है। जब तक ये पॉजिटिव नहीं होता है तब तक कोई बड़ा अपसाइड देखने को नहीं मिलेगा। थोड़ा और कम ड्यूरेशन वाला चार्ट लेते हैं। सो 15 मिनट चार्ट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पॉजिटिव है, लेकिन ट्रेंड कुछ क्लियर नहीं है, यहाँ पे भी डाउनसाइड ही नज़र आ रहा है। सो फिलहाल के लिए अगर आपको ऐड करना है, छोटी क्वांटिटी ऐड करके छोड़ दीजिए, उसके बाद वेट कीजिए। अगर थोड़ा करेक्शन आता है तो वहाँ पे आपको बाई करने का मौका मिलेगा। 1700 के पास के लेवल्स काफ़ी बढ़िया होंगे अगर आपको पीरामल एंटरप्राइज में 1700 के लेवल्स मिलते हैं तो। छोटी क्वांटिटी में ऐड करना है, दोबारा बोल रहा हूँ, एक साथ ज़्यादा क्वांटिटी बाई मत कीजिए। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.